दोस्तों, प्राथमिक स्कूलों में होगा कहानी उत्सव का आयोजन। जी हाँ दोस्तों, राज्य में मूलभूत साक्षरता के विकास हेतु बच्चों को सुनने के कौशल में दक्ष किया जाना अत्यंत आवश्यक है। छोटे बच्चों को कहानियाँ बहुत पसंद आती है। स्थानीय बड़े बुजुर्गों से स्थानीय भाषा में कहानियाँ सुनाने का अवसर मिलने से उनके सुनने की दक्षता का विकास किया जा सकता है। दिनांक 22 फरवरी 2022 को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस के दौरान राज्य के सभी प्राथमिक शालाओं में कहानी उत्सव मनाया जाना सुनिश्चित करें। इस उत्सव के आयोजन के लिए अजीम प्रेमजी फाउंडेशन के सहयोग से विस्तृत दिशा निर्देश तैयार किए गए हैं। सभी प्राथमिक शालाएं इसका अध्ययन करते हुए अपने अपने प्राथमिक शालाओं में अधिक से अधिक संख्या में प्रतिभागियों की उपस्थिति सुनिश्चित कर कहानी उत्सव का आयोजन करते हुए इससे जुड़ी भाषाई गतिविधियों का आयोजन सुनिश्चित करेंगे। सभी प्राथमिक शाला इस आयोजन को करते हुए अपने अपने टेलीग्राम ग्रुप में आयोजन से संबंधित अच्छी क्वालिटी के चयनित फोटोग्राफ भेजेंगे। बड़े बुजुर्गों द्वारा सुनाई गई कहानियों को बड़ी कक्षा के बच्चों द्वारा लिखकर संकलित किया जाएगा। स्कूलों में उसके वीडियो रिकॉर्डिंग की भी व्यवस्था रहेगी ताकि उसे बाद में साझा किया जा सके। इस कार्यक्रम का आयोजन व्यापक स्तर पर करते हुए राज्य में मूलभूत साक्षरता और गणितीय कौशल विकास अभियान में सुनने के कौशल का विकास करने की दिशा में ठोस कार्य प्रारंभ किया जाना सुनिश्चित किए जाने हेतु बड़े बुजुर्गों के माध्यम से कहानी सुनाने की परंपरा को प्राथमिक शाला में निरंतर जारी किए जाने की व्यवस्था करेंगे। तो दोस्तों, ये है महत्वपूर्ण आदेश जिसके अनुसार अब सभी प्राथमिक शालाओं में कहानी उत्सव का आयोजन किया जाएगा। और यहाँ पे है कहानी उत्सव कैसे मनाना है और किस तरह से इसकी व्यवस्था होगी, इन सभी के लिए दिशा निर्देश, जिसे आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करके आराम से बैठ के पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।